रश्मि और अमर लॉकडाउन के चलते dating app पर मिलते हैं। उसी बीच उनकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी बन जाती है और दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं।
बस लॉकडाउन खत्म होते ही चट मंगनी पट शादी।
उससे पहले घर में बात तो कर लो।
अरे माँ पापा कभी मना नहीं करेंगे।
अमर की बात सुन रश्मि खुश हो जाती है। ऐसे ही दिन बीतते हैं और देखते ही देखते लॉकडाउन खुल जाता है, जिसके अगले ही दिन अमर अपने परिवार के साथ रिश्ता लेकर रश्मि के घर पहुँच जाता है।
अभी लॉकडाउन खुला ही है और कोरोना तो खत्म भी नहीं हुआ, इसलिए ज़्यादा कुछ ना करके अगले कुछ दिनों में छोटे फ़ंक्शन के साथ शादी कर लेते हैं।
अमर के पापा की बात पर सब सहमत हो जाते हैं। कुछ दिन बाद दोनों की शादी हो जाती है और रश्मि अपने ससुराल पहुँच जाती है।
बेटा, शादी तो तूने अपनी मर्ज़ी से कर ली, लेकिन बहू को बोल देना इस घर में हुक्म मेरा ही चलेगा, इसलिए अपना राज जमाने की कोशिश भी ना करें।
माँ, रश्मि को यहाँ सिर्फ़ प्यार, आशीर्वाद और अपनापन चाहिए, पैसा या राज नहीं। बेटी की बात पर सास मुँह बनाए वहाँ से चली जाती है और अब वो हर रोज रश्मि को परेशान करना और ताने देना शुरू कर देती है।
देखो, ये है आजकल की लड़की, इंटरनेट पर लड़कों से बातें करते हुए इन्हें शर्म भी नहीं आती, और यहाँ तो देखो कितनी सीधी सुशील बनकर दिखा रही है।
मम्मी, शादी के रिश्ते वाले इंटरनेट ऐप से जब किसी को कोई दिक्कत नहीं है, फिर dating app के ज़रिए मिलना किस तरह गलत हो सकता है? रश्मि के dating app वाली बात सुन उसकी हैरान सास तुरंत तुनक कर पूरे घर को सिर पर उठा लेती है, जिसकी आवाज़ सुन अमर और उसके पापा भी वहाँ आ जाते हैं।
हाय मेरी माता, इतना बड़ा झूठ! dating app को इंटरनेट के ज़रिए मिली है बोलकर इस कलमुही को मेरे सर ला बिठा दिया। अरे नास पिटी, तुझे जरा भी शर्म नहीं आई? वहाँ न जाने कितने लड़कों से गुलू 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 करके तुझे मेरा ही लड़का मिला था फंसाने के लिए।
माँ, मुझे तो समझ नहीं आ रहा क्या बोले जा रही हो।
dating app इस्तेमाल करना कोई अपराध नहीं है, और तुम रश्मि को ऐसा कैसे बोल सकती हो? मैं भी तो था उस ऐप पर। पहले उसके लिए माँ से झूठ बोला और अब लड़ाई कर रहा है।
सास और अमर की बात सुनकर रश्मि हैरान खड़ी रहती है। अमर, तुमने घर में झूठ क्यों बोला?
ये सब देख रही हो ना, इसी की वजह से झूठ बोलना पड़ा।
एक तरफ़ अमर और रश्मि की ये बात चल रही होती है, वहीं दूसरी तरफ़ सास का नॉन स्टॉप क्लेश सबको परेशान कर देता है।
सब एकदम चुप, जो हुआ सो हुआ, अब मुझे कुछ ना सुनाई दे।
पति की बात सुन सास चुप होकर वहाँ से चली जाती है। लेकिन अब वो रश्मि के सिर दुनिया भर के सारे काम डालकर उसका जीना पहले से भी ज़्यादा मुश्किल कर देती है। मम्मी, मैं आपका गुस्सा समझ सकती हूँ। आपको जो करना है कर लीजिए, मैं कभी कुछ नहीं बोलूँगी। उम्मीद है किसी दिन तो आपका गुस्सा शांत होगा और नफरत प्यार में बदलेगी। रश्मि की अच्छाई को उसका नाटक समझकर सास गुस्से के सातवें आसमान पर चढ़ जाती है और उसी शाम रश्मि को नीचा दिखाने के लिए अपनी सहेलियों को घर बुलाकर उसकी बुराइयाँ करने लगती है।
अरे कौशल्या, क्या बताऊँ, आजकल के बच्चे ना बहुत एडवांस हो गए हैं। पहले रिश्ते घर परिवार वाले सब देख परख के कराते थे और अब ये लोग खुद न जाने कहाँ कहाँ मिलकर खुद ही सब कुछ पक्का करके हमें बता देते हैं। लड़की का कैसा दिन धर्म, कैसा ईमान, कैसा चरित्र, कुछ नहीं पता, बस प्यार किया और घर लाकर बिठा देते हैं।
अरे ऐसा क्यों बोलती हो? आजकल बच्चे अपने आप में बहुत समझदार हो गए हैं और फिर पूरी ज़िंदगी तो उन दोनों को ही साथ निभानी है। अपनी पसंद से शादी कर भी ले तो क्या दिक्कत? तू ही देख ले, पहले इतना अच्छा बेटा और अब सोने पर सुहागे जैसी सर्वगुण संपन्न बहू।
अरे पता है,
अभी कुछ दिन पहले मेरी बेटी ने मुझे dating app के बारे में बताया, जहाँ लड़का लड़की अपनी पसंद से अपने आप एक दूसरे को चुन लेते हैं और फिर अगर सब सही रहता है तो बात आगे भी बढ़ जाती है।
अरे इसमें इतना खुश होकर क्या बता रही हो, ये तो गलत है। न जाने कौन क्या है, कितना झूठ कितना सच है।
अरे पर सोचो, जब तुम किसी के बताए रिश्ते को देखने जाते हो तो क्या एक ही बार देखने से सच झूठ का पता लगा सकती हो? ज़रूरी नहीं कि बच्चों का लिया फैसला हमेशा गलत हो। अरे बहुत बार हमसे भी तो गलत फैसले होते हैं ना। अच्छे बुरे लोग तो हर जगह मिल सकते हैं, फिर इसमें सिर्फ़ बच्चे ही गलत कैसे? सहेलियों की बात सुन सास सोच में पड़ जाती है और इसी तरह कुछ दिन बीत जाते हैं, जिसमें ना तो वो रश्मि को परेशान करती है और ना ही कोई ताना सुनाती है, जिसे देख रश्मि परेशान हो जाती है। मम्मी, आपकी तबीयत तो ठीक है ना? कुछ दिनों से देख रही हूँ आप मुझे कुछ बोलती ही नहीं।
तो मेरा परेशान करना ज्यादा अच्छा लगता है क्या?
नहीं, आपकी शांति उससे ज़्यादा परेशान कर रही है।
शांति इसलिए है क्योंकि मुझे एहसास हो गया है कि गलत तुम लोग नहीं, मेरी सोच है। प्यार तो एक सुंदर एहसास और शादी खूबसूरत साथ है। अगर ये साथ सच्चा है तो कहीं पर भी किसी भी तरह जुड़ा हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप कौन है? इतनी अच्छी बातें मेरी पत्नी तो नहीं बोल सकती। <laughs> क्या आप भी?
इसी साल शहर की कॉलेज से पढ़ाई पूरी की है और अब उसके लिए जगह जगह से रिश्ते आने लगे हैं। स्वाति से ज़्यादा उसके रिश्तेदारों को उसकी शादी की चिंता है। इसीलिए जो भी स्वाति के घर आता, वो किसी नए लड़के की खबर ज़रूर ले आता। अरे दीदी, ये फ़ोटो देख के बताओ कैसा है? राहुल नाम है लड़के का। मेरी सहेली की बहन का बेटा है। अपनी स्वाति के साथ एकदम प्यारी जोड़ी लगेगी इसकी। <laughs> जरा दिखाना, फ़ोटो तो बढ़िया लग रहा है। कोई गलत आदत वादत तो नहीं है ना इसे? और कमाता कितना है? अरे कोई गलत आदत नहीं है दीदी। आप कहो तो एक मीटिंग करवा देती हूँ, फिर सब कुछ फाइनल कर लेना। हाँ हाँ ये सही कह रही हो तुम। संडे को स्वाति के पापा भी घर पे ही रहेंगे। बुआ फिर वहाँ से चली जाती है और रात को स्वाति की माँ उससे कहती है, स्वाति बेटा, आज कमला बुआ ने एक लड़के की फ़ोटो दिखाई है। संडे को वो लोग मिलने आ रहे हैं। तैयार होना तुम बेटा। अरे मम्मी, आप कहाँ कमला बुआ के चक्कर में आ जाती हो? अभी इतनी जल्दी कोई शादी वादी नहीं करनी है मुझे। अरे बेटा अच्छा लड़का है, बुआ जानती है उसे अच्छे से।
हाँ स्वाति बेटा, एक बार मिल तो लो, बाद में देखेंगे आगे क्या करना है। वैसे तो कमला रिश्ता लाई है तो मना करने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता।
संडे की सुबह होती है और कमला बुआ राहुल और उसके मम्मी पापा को लेकर स्वाति के घर आती है। अरे आइए आइए भाभी, इसे अपना ही घर समझिए। इनसे मिलिए, ये मेरे भैया और ये मेरी भाभी हैं। नमस्ते भाभी जी, ये है हमारा लड़का राहुल, सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहा है ये। वैसे आपकी बेटी कहाँ है?
अरे स्वाति बेटा, बाहर आ जाओ।
आ, वैसे कितनी पढ़ाई की है स्वाति ने?
जी, पोस्ट ग्रेजुएट है हमारी बेटी साइंस में।
हम्म ये सब तो ठीक है, पर घर संभालना जानती है या नहीं? हमें कौन सी इससे नौकरी करवानी है? नौकरी तो मेरा बेटा करेगा ही। पर मैंने इतनी पढ़ाई की है और आप चाहती हैं कि मैं घर पर ही बैठी रहूँ? अरे स्वाति बेटा, ये बड़ों की बात में तुम कहाँ बोल पड़ी? हम सब देख लेंगे क्या करना है क्या नहीं।
हम तो इसी बात में विश्वास करते हैं कि घर की लड़कियाँ घर में ही रहे तो ज़्यादा अच्छा रहता है। वरना भाई साहब, आप तो आजकल के हाल जानते ही हैं, कितनी घटनाएँ होने लगी हैं औरतों के खिलाफ।
स्वाति बेटा, रसोई का काम तो पूरा जानती हो ना? शादी के बाद तुम्हें ही संभालना है वो सब। अरे बहुत अच्छा खाना बनाती है ये, आप सब लोग इसकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। लो भाई, हो गई मीटिंग, अब शादी की तारीख फाइनल कर लेते हैं, क्यों भैया?
भाई, हम तो पंडित जी से चर्चा करने के बाद ही तारीख फाइनल करेंगे। सालों से हम उनकी बातें मानते हुए आ रहे हैं।
लड़के वाले और कमला बुआ की बातें सुनकर स्वाति एकदम नाराज़ हो जाती है और उसे लगने लगता है कि शादी के बाद उसे घर पर ही बैठना पड़ेगा। लेकिन घर वालों के आगे उसकी एक नहीं चलती और उसे शादी के लिए हाँ कहना पड़ता है। शादी का दिन आ जाता है और सब मंडप में जमा होते हैं।
अब फेरों का समय हो गया है। अब कन्या अपने वर से सात वचन मांगेगी।
आप किसी धार्मिक आयोजन में जाए तो मुझे भी ले जाएँगे। आप मेरे माता पिता का भी बराबरी से सम्मान करेंगे। हमेशा मेरा साथ निभाएँगे। आपको दोनों परिवार की जिम्मेदारियाँ बखूबी निभानी होगी। हर ज़रूरी बात में मेरी भी राय लेंगे। आप सभी गलत आदतों से दूर रहेंगे। आप मेरे अलावा किसी और औरत से कोई गलत संबंध नहीं बांधेंगे।
ये सात वचन पूरे हुए। वर क्या तुम्हें ये सारे वचन मंजूर है?
जी हाँ पंडित जी, मैं सारे वचन अच्छे तरीके से निभाऊँगा।
अरे वाह वाह, बढ़िया तरीके से सब काम संपन्न हो गया।
तो इसी के साथ विवाह संपन्न हुआ और आज से ये दोनों पति पत्नी हुए।
एक मिनट पंडित जी, अभी एक वचन लेना बाकी है।
अब कौन सा वचन है बेटा?
मैं अब हमेशा के लिए किसी दूसरे घर में जाने वाली हूँ तो पति के अलावा मैं अपने सास ससुर से भी एक वचन लेना चाहूँगी।
अब कहो बेटी।
मैं ये चाहती हूँ कि मुझ पर किसी बात की कोई पाबंदी नहीं लगाई जाएगी। मुझे सब कुछ करने की आज़ादी होगी और मैं भी विश्वास दिलाती हूँ कि मैं एक अच्छी बहू बन के दिखाऊँगी। स्वाति की बात सुनकर उसके सास ससुर एकदम चौंक जाते हैं और कुछ बोल नहीं पाते कि उतने में कमला बुआ बोल पड़ती है।
अरे बेटा, ये भी कोई कहने की बात है, रानी बन के रहोगी तुम तो।
वचन देने से पहले सोच लीजिए, क्योंकि शास्त्रों में वचन ना निभाने वालों के लिए नरक से भी बदतर सजा लिखी है।
स्वाति की चालाकी से वहाँ मौजूद सब लोग प्रभावित हो जाते हैं और लोगों में बदनामी ना हो जाए, इस कारण स्वाति के सास ससुर को उसे वचन देना पड़ता है।
और कैसी अपशकुन वाली बातें कर रहे हैं आप पंडित जी?
हमें मंजूर है बेटा तुम्हारी शर्त।
स्वाति अपनी समझदारी से अपनी बात अपने ससुराल वालों से मनवा लेती है और खुशी खुशी राहुल से शादी कर लेती है।
अब से हर शादी में मैं खुद आठ वचन दिलवाऊँगा। ओम मंगलम मंगलम मंगलम।